नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। छींक को रोकना असंभव नहीं, लेकिन बेहद खतरनाक है। यह किसी स्टंट से कम नहीं है जिसे जान तक जा सकती है। हाल ही में प्रकाशित एक रिपोर्ट में ऐसी ही एक घटना के बारे में बताया गया है कि कैसे एक शख्स ने छींक रोकने की कोशिश की तो उसकी सांस की नली ही फट गई। दो मिलीमीटर लंबा छेद हो गया। डॉक्टरों के मुताबिक यह अपनी तरह का पहला ज्ञात मामला है। इससे उसकी जान तक जा सकती थी। डॉक्टर तब हैरान रह गए जब उन्होंने पाया कि इतनी बड़ी दुर्घटना होने के बाद उसे सांस लेने में कोई तकलीफ नहीं हो रही थी। वह आराम से बात कर पा रहा था और खाना निगलने में भी कोई परेशानी नहीं हुई। हालांकि उसकी गर्दन दोनों ओर से सूज गई थी और आवाज़ में कर्कशपन था। यह घटना तब हुई जब उस व्यक्ति को कार चलाते समय अचानक छींक आने का एहसास हुआ। उसने इसे रोकने के लिए अपनी नाक के नीचे उंगली रख दी और मुंह बंद कर दिया। इससे हुआ यूं कि छींक आने से उसके मुंह के अंदर बहुत दबाव आ गया। रिपोर्ट के अनुसार इस अजीब छींक नियंत्रण तकनीक का उसके शरीर में बिल्कुल विपरीत प्रभाव पड़ा। छींक रोकने की वजह से उसकी श्वास नली में दो मिलीमीटर का एक छोटा सा छेद हो गया। छींक रोकने से इसका इतना शक्तिशाली प्रभाव पड़ा कि छींक सामान्य से बीस गुना अधिक तेज थी। एक्सरे से पता चला कि उस आदमी को ऐसी बीमारी है जो अक्सर धूल के संपर्क में आने से छींक बढ़ा देती है। उसने लगातार आ रही छींक को रोकने के लिए ऐसा किया था। डॉक्टरों ने कहा कि उसे सर्जरी की जरूरत नहीं है। हालांकि उसे दो दिनों तक अस्पताल में निगरानी में रखा गया। डिस्चार्ज के दौरान डॉक्टर ने उसे पेनकिलर और हाई फीवर की दवाई दी थी। कुछ दिनों तक किसी भी शारीरिक काम को न करने की सलाह दी। पाँच सप्ताह बाद सीटी स्कैन से पता चला कि घाव पूरी तरह से ठीक हो गया है। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।